हेलो एवरीवन, चलिए आज हम बनाते हैं मुंबई का स्ट्रीट फूड pudla sandwich। बहुत ही कम सामान से ये सैंडविच बनकर तैयार हो जाता है और इसका टेस्ट इतना अच्छा होता है कि बड़े बच्चे सभी इसे खाना पसंद करते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम बेसन का बैटर तैयार करेंगे। तो जिसके लिए एक बाउल में मैंने ले लिया है एक कप बेसन और इसमें ऐड कर दे रही हूँ आधा टीस्पून ajwain हाथों से मसलते हुए। इसके बाद इसमें chilli flakes ऐड कर देंगे। इसके साथ ही कुछ मसाले भी इसमें ऐड करेंगे। तो मैंने हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, garam masala powder और chaat masala powder ऐड किया। साथ ही स्वाद के हिसाब से नमक भी ऐड कर दिया है इसमें। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। इसे मिक्स करने के बाद एक टीस्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। इसके बाद ऐड कर देंगे इसमें आधा कप पानी। फिलहाल हम आधा कप पानी ही ऐड करेंगे और अच्छे से इसे फेंट कर इसका लम्स फ्री हमें बैटर तैयार करना, लम्स नहीं रहने चाहिए। इसके बाद हम बाकी का जो बचा हुआ आधा कप पानी था वो भी ऐड कर देंगे और अच्छे से फेंट कर एकदम मीडियम कंसिस्टेंसी का हमें बैटर तैयार कर लेना है। बैटर ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा और ना ही बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। अब इसके बाद 15 मिनट के लिए हमें इसे रेस्ट देना है, तो इसे हम कवर करके 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। 15 मिनट के बाद दोबारा से एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले जो भी बैठ गए हो नीचे वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। इसके बाद लेंगे ब्रेड और ब्रेड को एकदम अच्छे से इस बैटर से कवर कर देना है। अब हम लेंगे एक पैन या फिर आयरन का तवा भी इस्तेमाल कर सकते हैं और डालेंगे इसमें दो से तीन टेबल स्पून ऑयल। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और इसके बाद ब्रेड को अच्छे से कोट करके यहाँ पर हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो फ्लेम को मीडियम रखना है। इसके बाद इसके ऊपर से ऐड कर देना है बारीक कटा प्याज, हरी मिर्च और हरा धनिया। थोड़ी देर के बाद इसे हम दो चम्मच की सहायता से पलट लेंगे। तो हम नीचे भी इसे थोड़ा सा हो जाने देते हैं, उसके बाद इसे पलट लेना है फिर से। इसके बाद इसके ऊपर डालेंगे हम चीज़। तो मैंने प्रोसेस चीज़ यूज़ किया है, आप अपनी पसंद का कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा बटर भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। अब इसके बाद एक ब्रेड को दूसरे ब्रेड के ऊपर इस तरीके से हमें रख देना है ताकि जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए और आपस में ये दोनों ब्रेड चिपक जाए। तो सैंडविच तैयार हो चुका है। आप भी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इस सैंडविच को, बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही टेस्टी होता है। तो बनाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.